आपको देखना है कि इस क्लाइंट का स्टेटमेंट क्या है एज आफ टुडे तो आपको स्टेटमेंट पर क्लेक करना होता है जैसे आप स्टेटमेंट पर करते हैं आपको मंतली स्टेटमेंट दिखाई देता है मंथ 2021 फैबरी यहां पर आपको क्लाइंट से रिलेटेड सारी details दिखाई देती है एक तारीक को beginning balance कितना है कितनी तारीक को invoice बना है फिर अगला invoice कितनी तारीक को बना है फिर payment कितनी तारीक को हुआ है और अभी due balance कितना है इसी को अगर मुझे mail करना है तो simply mail पर click करना होता है तो यह statement customer के पास mail पर चले जाता है अगर आपको whatsapp करना है तो whats और आपका WhatsApp उपन हो जाएगा वहां पर ये कस्टमर का number selected होगा आपको सिर्फ send button पर क्लिक करना होगा और आपका एक statement जो होगा वो customer के पास पहुँचेटमेन की जो tedious process लॉंग process होती है वह काफी easily आप यहाँ पर finish कर लेते हैं